सभी दोस्तों नमस्कार, कैसे हो आप? chanakya Niti यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में करेंगे दिल्ली सल्तनत वंश के संस्थापकों के नाम याद बिल्कुल चुटकियों में। दोस्तों मैदान में आ रहा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से आ रहा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। इसी आशा और इसी उम्मीद के साथ आज की वीडियो शुरू करता हूँ। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, पिछली वीडियो आप जरूर देखें, क्योंकि पिछली वीडियो पर आधारित वीडियो है ये। क्योंकि पिछली वीडियो में हमने किया था दिल्ली सल्तनत वंश के नाम याद बिल्कुल फनी ट्रिक के जरिए। तो आज की वीडियो में हम करेंगे दिल्ली सल्तनत वंश के संस्थापकों के नाम याद, ठीक है ना। तो पिछली वीडियो आपको जरूर देखनी है। उस वीडियो की ट्रिक थी गुलाब खिले तो सांस लो, ठीक है। गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश को हमने याद किया उस ट्रिक के जरिए। और जो आज की ट्रिक है, आज की ट्रिक सभी एग्जाम के लिए यूजफुल रहेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद तो कर पाते हैं, लेकिन लंबे समय तक याद नहीं रहते, आप कन्फ्यूज रहते हैं। तो सीरीज में मैंने आपको कोशिश की है कि उम्मीद की है कि ये याद हो जाए, ठीक है। तो आज की वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो आज की वीडियो की ट्रिक आती है दोस्तों, आज की वीडियो की ट्रिक है, ध्यान से आपने सुनना है, पूरी पूरी वीडियो ट्रिक पर है। तो आज की ट्रिक है ऐबक जल गया खिम्बो से, ठीक है। ऐबक किससे जल गया? खिम्बो से, ठीक है। तो ये ट्रिक आपने ध्यान से सुन लिया है, तो हम नाम याद करना शुरू करते हैं। तो ऐबक, ऐबक से क्या बनेगा? ऐबक से बनेगा कुतुबुद्दीन ऐबक, यानी गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत वंश का पहला वंश कौन सा था? गुलाम वंश। तो गुलाम वंश के संस्थापक कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है ऐबक जल गया खिम्बो से। तो ऐबक किससे जल गया? खिम्बो से, ठीक है। तो जल से क्या बनेगा? तो जल से बनेगा जलालुद्दीन खिलजी। तो खिलजी वंश के संस्थापक कौन थे? खिलजी वंश के संस्थापक थे जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है। ऐबक जल गया खिम्बो से, गया से क्या बनेगा? गयासुद्दीन तुगलक, यानी तुगलक वंश के संस्थापक कौन थे? तो तुगलक वंश के संस्थापक थे दोस्तों कौन? गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है। ऐबक जल गया खिम्बो से, खिम्बो से क्या बनेगा? खी, खी से क्या बनेगा? खरीज खां। खरीज खां ने किस वंश की स्थापना की? सैयद वंश की, ठीक है ना। खरीज खां ने किस वंश की स्थापना की? तो खरीज खां ने किस वंश की स्थापना की थी? सैयद वंश की, ठीक है। तो कई बार हरियाणा के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है खरीज खां का मकबरा कहाँ पर है? तो खरीज खां का मकबरा कहाँ पर है? सोनीपत के अंदर, ठीक है, जिसने सैयद वंश की नींव रखी थी, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है ऐबक जल गया खिम्बो से, तो खिम्बो का बो बचता है, तो बो से क्या बनेगा? बहलोल लोधी, ठीक है। तो अंतिम कौन कौन सा वंश था दिल्ली सल्तनत का? तो अंतिम वंश था लोधी वंश, ठीक है। तो बहलोल लोधी क्या लोधी वंश के संस्थापक थे। तो आज की वीडियो में हमने दिल्ली सल्तनत वंश के संस्थापकों के नाम और पिछली वीडियो में हमने दिल्ली सल्तनत वंश के नाम याद किए। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको वीडियो के अंदर कुछ त्रुटि दिखती है तो ज़रूर बताइए, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ अच्छा कंटेंट शेयर कर सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।